नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है BTH Brother प्लेटफॉर्म में। राष्ट्रीय में शिक्षा, this is Aamir Nazir from BTH brother. तो आ इस लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं जो बिहार यूनिवर्सिटी की तरफ से साइकोलॉजी का मॉडल पेपर जारी किया गया है, उसका psychology honours paper one और पे, psychology paper one का और सब्सिडरी का क्वेश्चन और सिलेबस एक है, तो आप लोग सब्सिडरी का भी इसी वीडियो से देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, पाँच नंबर का रहा है, ये दूसरा चैप्टर का पहल, पा, पांचवा क्वेश्चन है। इसमें हम लोग लगभग सौ क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है कि बृहद मस्तिष्क की केंद्रीय दरार की खोज की थी रोलैंडो ने, सिल्वियस ने, गाल ने या इनमें से कोई नहीं। तो किसने किया था? इसका करेक्ट आंसर होगा ए, रेलोडो ने किए थे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। छः नंबर कह रहा है केंद्रीय स्नायुमंडल के निम्नलिखित भागों में से कौन शरीर में संतुलन बनाए रखने का उत्तरदायी है? लघु मस्तिष्क, बृहत मस्तिष्क, सुषुम्ना या इनमें से कोई नहीं। तो कौन है? इसका करेक्ट आंसर होगा ए, लघु मस्तिष्क। सुपर फास्ट वीडियो लेकर चलेंगे। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। तो देखते हैं सात नंबर क्वेश्चन कह रहा है इनमें से किस पाली द्वारा हमें दृष्टि संवेदना होती है? अग्रपाली, शंखपाली, पृष्ठपाली या इनमें से कोई नहीं। तो किस पाली द्वारा होता है? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, पृष्ठ पाली द्वारा होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आठ नंबर का रहा है निम्नलिखित में से कौन न्यूरॉन का हिस्सा है? कौन न्यूक्लियस, शाखिका या इनमें से कोई नहीं। तो कौन है? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, शाखिका है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है नौ नंबर क्वेश्चन की कार्टेक्स की प्रकृति क्रिया का अर्थ है। कॉर्टेक्स तथा उपकॉर्टेक्स के बीच सहयोग, कॉर्टेक्स तथा उपकॉर्टेक्स के बीच विभेद, कॉर्टेक्स तथा संरचनात्मक विभेदीकरण या इनमें से कोई नहीं। तो कौन है? इसका करेक्ट आंसर होगा ए, कॉर्टेक्स तथा उपकॉर्टेक्स के बीच सहयोग। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दस नंबर कह रहा है निम्नलिखित में से कौन न्यूरॉन का भाग नहीं है? न्यूक्लियस, कॉन्स, शाखिका या एक्सॉन। तो कौन नहीं है? इसका करेक्ट आंसर होगा बी, कॉन्स नहीं है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है थैलेमस से निम्नांकित में से किसका भाग होता है? अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क या इनमें से कोई नहीं। तो किसके भाग होता है? ग्यारह का करेक्ट आंसर होगा ए, अग्र मस्तिष्क का भाग होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बारह कह रहा है निम्नलिखित में से कौन स्नायु कोश का भाग है? न्यूक्लियस, कॉन्स, डेंड्राइट्स या इनमें से कोई नहीं। तो कौन है? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, डेंट्रोरियस नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन की आगे बढ़ते हैं। तेरह कह रहा है मस्तिष्क के निम्नलिखित भागों में से कौन दृष्टि प्रत्यक्ष के लिए उत्तरदायी है? शंखखंड, अग्रखंड, पार्श्वखंड या इनमें से कोई नहीं। तो कौन है? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, पार्श्व खंड है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चौदह कह रहा है केंद्रीय दरार निम्नलिखित में से किसे दो भागों में विभाजित करती है? लघु मस्तिष्क, बृहत मस्तिष्क, हाइपोथैलेमस या मेडुला। तो किससे करती है? इसका करेक्ट आंसर होगा बी, बृहत मस्तिष्क को करती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पंद्रह कह रहा है जिस स्थान पर एक न्यूरॉन की शाखिकाएं दूसरे न्यूरॉन के एक्सॉन से मिलती है उसे कहा जाता है न्यूरोट्रांसमीटर, संधि स्थल, ग्राहक या प्रभाव। तो क्या कहा जाता है? इसका करेक्ट आंसर होगा बी, संधि स्थल। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सोलह कह रहा है मनुष्य में तंत्रिका आवेग की गति सामान्यतः होती है सौ मीटर प्रति सेकेंड, दो सौ मीटर प्रति सेकेंड, दो सौ पचास मीटर प्रति सेकेंड या डेढ़ सौ मीटर प्रति सेकेंड। कितना होती है? इसका करेक्ट आंसर होगा ए, सौ मीटर प्रति सेकेंड होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सत्रह का रहा है निम्नलिखित में से किसे केंद्रीय तंत्रिका तंत्र का भाग नहीं माना जा सकता है? हाइपोथैलेमस, मेडुला, सेतु या यकृत। तो कौन नहीं है? इसका करेक्ट आंसर होगा डी, यकृत नहीं होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सुषुम्ना से मेरुदंडीय तंत्रिकाओं के कुल कितने जोड़े निकलते हैं? बाईस जोड़े, बत्तीस जोड़े, बयालीस जोड़े या बावन जोड़े। तो कितने निकलते हैं? इसका करेक्ट आंसर होगा बी, बत्तीस जोड़े निकलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उन्नीस कह रहा है अग्रांकित में किसे मस्तिष्क का भाग नहीं कहा जा सकता है? हाइपोथैलेमस, थैलेमस, सेतु या पेनक्रियाज। तो किसे नहीं कहा जा सकता है? इसका करेक्ट आंसर होगा डी, पेनक्रियाज को नहीं कहा जा सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है बीस नंबर की स्नायु मंडल की सबसे छोटी इकाई निम्नांकित में से किसे कहा जाता है? शाखिका, कोश शरीर, एक्सॉन या न्यूरॉन। तो किसे कहा जाता है? बीस का करेक्ट आंसर होगा डी, न्यूरॉन सबसे छोटी इकाई होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इक्कीस कह रहा है न्यूरॉन की संख्या सबसे अधिक किसमें होती है? सुषुम्ना, मस्तिष्क, पैर या पेट में? तो किसमें होती है? इसका करेक्ट आंसर होगा बी, मस्तिष्क में होती है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। बाईस कह रहा है जिस न्यूरॉन द्वारा तंत्रिका आवेग ग्राहक से सुषुम्ना तथा मस्तिष्क तक पहुंचती है उसे कहा जाता है संवेदी न्यूरॉन, पेशीय न्यूरॉन, साहचर्य न्यूरॉन या एक्सॉन। तो क्या कहा जाता है? बाईस का करेक्ट आंसर होगा ए, संवेदी न्यूरॉन कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तेईस कह रहा है श्रवण संवेदना का नियंत्रण किससे होता है? अग्रपाली, मध्यपाली, शंखपाली या पृष्ठपाली? तो किससे होता है? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, शंखपाली से होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चौबीस कह रहा है स्नायु मंडल की रचना इकाई क्या है? कोश, न्यूरॉन, एक्सॉन या सेतु? तो क्या है? इसका करेक्ट आंसर होगा बी, न्यूरॉन नहीं है, न्यूरॉन है सर, सॉरी। इसका पच्चीस नंबर कह रहा है निम्नलिखित में से कौन स्वचालित सहज क्रिया है? छींकना, पकड़ना, चूसना, सिर की अचानक गति। तो क्या है? इसका करेक्ट आंसर होगा ए, छींकना। छींकना क्या होती है? स्वचालित सहज क्रिया है। छींकना क्या होती है? एक बाइक आ जाती है छींकना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। छब्बीस कह रहा है निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो कौन सा सही होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा ए, स्नायु कोश व स्नायु मंडल की रचनाएं इकाई है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सत्ताईस कह रहा है, इसमें टोटल हम लोग सौ क्वेश्चन देखेंगे, इसीलिए इसका डिस्कशन नहीं हो पा रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सत्ताईस कह रहा है सम स्वचालित तंत्रिका तंत्र के कितने मुख्य भाग हैं? दो, चार, आठ या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्या है? इसका करेक्ट आंसर होगा ए, दो है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सेतु का मुख्य कार्य क्या है? लघु मस्तिष्क का दोनों भागों को मिलना, सहज धनुष का निर्माण करना, अनैच्छिक क्रिया को संचालित करना या इनमें से कोई नहीं। तो क्या है? इसका करेक्ट आंसर होगा ए, लघु मस्तिष्क का दोनों भागों में मिलना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उनतीस नंबर कह रहा है कि सहज क्रिया का संचालन होता है, कहाँ होता है? बृहद मस्तिष्क में, लघु मस्तिष्क में, सुषुम्ना में या हाइपोथैलेमस में। तो कहाँ होता है? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, सुषुम्ना में होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तीस नंबर कह रहा है निम्नलिखित में से कौन पृष्ठ मस्तिष्क का भाग नहीं है? तो कौन नहीं है? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, अग्र मस्तिष्क नहीं है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इकतीस कह रहा है निम्नलिखित में से किसको प्रसारण केंद्र कहते हैं? थैलेमस, हाइपोथैलेमस, बृहत मस्तिष्क या मेडुला को? तो किसे कहा जाता है? इकतीस का करेक्ट आंसर होगा ए, थैलेमस को कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बत्तीस कह रहा है सुषुम्ना की लंबाई बारह इंच, अठारह इंच, बीस इंच या इनमें से कोई नहीं। तो कितने इंच का होता है सुषुम्ना की लंबाई? इसका करेक्ट आंसर होगा बी, अठारह इंच का होता है। चलिए अगला क्वेश्चन तैंतीस कह रहा है तंत्रिका कोशिका का जीव कहाँ पाया जाता है? कोशिका शरीर में, मुख्य तंतु में, शिखा तंतु में या तंत्रिका आवेग में? तो कहाँ पाया जाता है? तैंतीस का करेक्ट ए, कोशिका शरीर में पाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चौंतीस कह रहा है मस्तिष्क के केंद्रीय दरार को किस वैज्ञानिक ने खोजा? रोलेंडो, सेल्वियस, गाल या इनमें से कोई नहीं। तो किसने खोजा? इसका करेक्ट आंसर होगा ए, रोलेंडो ने खोजा था। चलिए अगला पैंतीस देख रहे हैं, कह रहा है कि सुषुम्ना से कितने जोड़े स्नायु निकलते हैं? इकतीस जोड़े, इक्कीस जोड़े, बीस जोड़े या दस जोड़े? तो कितने निकलते हैं? पैंतीस का करेक्ट आंसर होगा ए, इकतीस जोड़े निकलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। छत्तीस कह रहा है शंख खंड के द्वारा कौन सी संवेदना होती है? दृष्टि संवेदना, स्पर्श संवेदना, श्रवण संवेदना या गंध संवेदना? तो कौन होती है? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, श्रवण संवेदना होती है। शंख खंड द्वारा कौन सी संवेदना होती है? श्रवण संवेदना, यानी सुनने का। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। सैंतीस कह रहा है स्नायु तंत्र की सबसे छोटी इकाई को कहते हैं। पार्श्व तंतु, अक्ष तंतु, तंत्रिका कोशिका, एंडरब्रश। तो क्या कहा जाता है? सैंतीस का करेक्ट आंसर होगा सी, तंत्रिका कोशिका कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन अड़तीस कह रहा है कि तंत्रिका तंत्र में कितने प्रकार की तंत्रिका कोशिका उपस्थित रहती है? तीन, पाँच, चार या दो? तो कितने उपस्थित रहती है? अड़तीस का करेक्ट आंसर होगा ए, तीन उपस्थित रहती है। चलिए अगला क्वेश्चन उनतालीस कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावक है? मांसपेशी, नाक, कान या आंख? तो कौन सी प्रभावक है? इसका करेक्ट आंसर होगा ए, मांसपेशी है। चलिए अगला क्वेश्चन देख रहे हैं, कह रहा है कि रंजित पटल किस संवेदी अंग से संबंधित है? त्वचा, आंख, कान या जिह्वा? तो किससे संबंधित है? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, आंख से संबंधित है। चलिए अगला क्वेश्चन इकतालीस कह रहा है कि मेडुला का स्थान है सुषुम्ना में के ठीक ऊपर या सेतु के ठीक नीचे या थैलेमस के बगल में या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो कहाँ स्थान है? इकतालीस का करेक्ट आंसर होगा ए, सुषुम्ना के ठीक ऊपर होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बयालीस कह रहा है हमारे शरीर में कितनी ज्ञान इंद्रियां हैं? चार, छः, दो या पाँच। तो कितनी ज्ञान इंद्रियां है? इसका करेक्ट आंसर होगा डी, पांच ज्ञान इंद्रियां हैं। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तैंतालीस को आ रहा है निम्नलिखित में से कौन हमारे शरीर में संतुलन बनाए रखता है? लघु मस्तिष्क, थैलेमस, सुषुम्ना या इनमें से कोई नहीं। तो कौन रखता है? इसका करेक्ट आंसर होगा ए, मस्तिष्क जो होती है हमारे शरीर को संतुलन बनाए में रखती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चौवालीस को रहा है निम्नलिखित में से कोई एक ग्राहक नहीं है। कौन सा ग्राहक नहीं है? त्वचा, ग्रंथि, जीभ या आंख। तो कौन नहीं है? इसका करेक्ट आंसर होगा बी, जो होती है ग्रंथि या ग्राहक नहीं होती है। चलिए अगला क्वेश्चन पैंतालीस नंबर कह रहा है कि केंद्रीय स्नायु मंडल के निम्नलिखित भागों में से कौन शरीर में संतुलन बनाए रखने का उत्तरदायी है? लघु मस्तिष्क, बृहत मस्तिष्क, सुषुम्ना या इनमें से कोई नहीं। तो कौन है? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, सुषुम्ना है। चलिए अगला क्वेश्चन चौवालीस कह रहा है निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने मस्तिष्क की केंद्रीय दरार को खोजा है? रोलैंडो, सिल्वियस, गॉल या टे। तो किसने खोजा है? छियालीस का करेक्ट आंसर होगा ए, रोलांडो ने खोजा थे। चलिए अगला क्वेश्चन सैंतालीस कह रहा है निम्न में से किसका संबंध रंग संवेदना से है? कॉकलिया, सूचीकोन्स, दंड रॉड्स या इनमें से कोई नहीं। तो किससे है? इसका करेक्ट आंसर होगा बी, सूची यानी कौन से है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कौन की अधिकतम संख्या पाई जाती है? तो कहाँ पाई जाती है? फोबिया, पॉन्स, कॉकिलिया या इनमें से कोई नहीं। तो कहाँ पाई जाती है? इसका करेक्ट आंसर होगा बी, पॉन्स में पाई जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है उनचास, निम्नलिखित ग्रंथियों में से कौन सी ग्रंथि गुर्दे के निकट अवस्थित रहती है? पीयूष ग्रंथि, एड्रेनल ग्रंथि, यौवन ग्रंथि या थायराइड ग्रंथि। तो कौन सी ग्रंथि गुर्दे के पास अवस्थित रहती है? उनचास का करेक्ट आंसर होगा बी, थायराइड ग्रंथि, सॉरी एड्रेनल ग्रंथि जो होती है गुर्दे के पास अवस्थित रहती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पचास पर है संवेग की अवस्था में स्नायु मंडल का कौन सा भाग निष्क्रिय बन जाता है? सहानुभूति मंडल, उपसहानुभूति मंडल, सुषुम्ना या इनमें से कोई नहीं। तो कौन बन जाता है? पचास का करेक्ट आंसर होगा सी, सुषुम्ना बन जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन इक्यावन कह रहा है कि स्नायु मंडल की संरचनात्मक इकाई क्या है? कोश, स्नायु कोश, अक्ष तंतु या सेतु। तो क्या है? इसका करेक्ट आंसर होगा बी, स्नायु कोश। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इक्यावन नंबर कह रहा है बावन, यदि चूहे के पार्श्विक भाग को क्षतिग्रस्त कर दिया जाए तो क्या होगा? चूहा भूख से मर जाएगा या चूहा अधिक खाना शुरू करेगा या चूहा कम खाएगा, इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा? बावन का करेक्ट आंसर होगा बी, चूहा अधिक खाना शुरू करेगा। चलिए तिरपन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन स्नायु कोश का भाग है? न्यूक्लियस, कोन्स, डेंड्राइट्स या कोई नहीं। तो कौन है? तिरपन का करेक्ट आंसर होगा ए, न्यूक्लियस नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चौवन कह रहा है मस्तिष्क के निम्नलिखित भागों में से कौन दृष्टि प्रत्यक्षीकरण के लिए उत्तरदायी है? शंखखंड, अग्रखंड, पार्श्विक खंड या कोई नहीं। तो कौन है? इसका करेक्ट आंसर होगा डी, इसमें से कोई नहीं है। कौन होता है? इसका करेक्ट आंसर होता है सुसुमन्ना होता है। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। पचपन का रहा है केंद्रीय दरार निम्नलिखित में से किसे दो भागों में विभाजित करती है? लघु मस्तिष्क, बृहत मस्तिष्क, हाइपोथैलेमस या मेडुला। तो किसे करती है? पचपन का करेक्ट आंसर होगा डी, मेडुला करती है। चलिए अगला छप्पन का रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कमेंद्री यानी इफेक्टर है? नाक, मांसपेशी, कान या इनमें से कोई नहीं। तो कौन है? इसका करेक्ट आंसर होगा बी, मांसपेशी होता है। चलिए संतावन कह रहा है निम्नलिखित कथनों में कौन सही है? न्यूरॉन और स्नायु मंडल की संरचना इकाई है, मेडुला सुषुम्ना का एक भाग है, कोन्स हाइपोथैलेमस में पाए जाते हैं, मनोविज्ञान निर्जीव वस्तुओं से संबंध रखता है। तो क्या है? इसका करेक्ट आंसर होगा ए, न्यूरॉन और स्नायु मंडल की संरचना इकाई है। चलिए अगला अंठावन देख रहे हैं, श्रवण संवेदना संबंध है पृष्ठ खंड से, पार्श्विक खंड से, अग्रखंड से या किसी से नहीं। तो किससे है? इसका करेक्ट आंसर होगा श्रवण संवेदना जो होती है कान से होती है, इसमें आंसर नहीं दिया है, यानी कान के अग्र संबंधी होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उनसठ कह रहा है निम्नलिखित में से कौन स्नायु कोश का भाग है? न्यूक्लियस, कॉन्स, डेंड्राइट्स या इनमें से कोई नहीं। तो कौन है? उनसठ का करेक्ट आंसर होगा ए, न्यूक्लियस है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है साठ की निम्नलिखित में कौन ग्राहक नहीं है? मांसपेशियां, आंख, कान या जीभ। तो कौन नहीं है? साठ का करेक्ट आंसर होगा ए, मांसपेशियां जो होती है ग्राहक नहीं होती है। आंख, कान और जीभ जो होती है ग्राहक होती है। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। इकसठ का निम्नलिखित में से कौन स्नायु कोश का भाग नहीं है? न्यूक्लियस, फोन्स, डेंड्राइट्स या एक्सन। तो कौन नहीं है? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, डेंड्राइट्स नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बासठ कर है, इनमें से किस पाली द्वारा हमें दृष्टि संवेदना होती है? अग्रपाली, शंख पाली, पृष्ठ पाली या पार्श्विक पाली। तो किसके द्वारा होती है? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, पृष्ठ पाली द्वारा होती है। चलिए तिरसठ कह रहा है, इनमें से कौन सा अंतःकर्ण का हिस्सा नहीं है? अंडाकार खिड़की, कौकिलिया, कर्णनली या अर्धनली। तो कौन नहीं है? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, कर्ण नली नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चौसठ कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है? इसमें इसका करेक्ट आंसर होगा डी, पूर्ण रंग अधे अंधे को कोई रंग नहीं दिखता है। यानी पूर्ण रूप से क्या होता है? अंधे का कोई रंग नहीं दिखता है। चलिए अगला क्वेश्चन की आगे बढ़ते हैं। पैंसठ कर रहा है, स्नायु मंडल का कौन सा भाग दृष्टि संवेदना को नियंत्रित करता है? पृष्ठखंड, पार्श्विक खंड, मेंडुला या इसमें से कोई नहीं। तो कौन करता है? इसका करेक्ट आंसर होगा ए, पृष्ठ खंड करता है। चलिए अगला छियासठ कर रहा है, निम्नलिखित में से कौन मानव आंख का हिस्सा नहीं है? स्क्लेरोटी, कोलोराइड, कौलिकिया या रेटिना। तो कौन नहीं है? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, कौलिकिया नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सड़सठ का है, निम्नलिखित में से कौन न्यूरॉन का भाग नहीं है? शाखिका, एक्सॉन, कोश शरीर या संधि स्थान। तो कौन नहीं है न्यूरॉन का भाग? कोश शरीर जो होती है न्यूरॉन का भाग नहीं होती है। चलिए अड़सठ कह रहा है, निम्नलिखित में कौन मस्तिष्क का भाग नहीं है? सुषुम्ना शीर्ष, गुर्दा, सेतु या बृहद मस्तिष्क। तो कौन नहीं है? अड़सठ का करेक्ट आंसर होगा बी, गुर्दा जो होती है यह मस्तिष्क का भाग नहीं होती है, गुर्दा जो वृक्क कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उनहत्तर कह रहा है, परितारिका किसका भाग है? श्वेत पटल, मध्य पटल, दृष्टि पटल या अंतःकर्ण। तो किसका भाग है? इसका करेक्ट आंसर होगा बी, मध्य पटल जो होती है परितारिका का भाग होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सत्तर कह रहा है, निम्न में से कौन बाह्य कर्ण का भाग है? पिन्ना, मुद्दर, निहाई या रकाब। तो कौन है? सत्तर का करेक्ट आंसर होगा ए, पिन्ना जो बाह्य कर्ण का भाग होती है। चलिए तीसरा चैप्टर से शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, कह रहा है कि प्रत्यक्षीकरण निम्नलिखित में से किसके समान है? अभिप्रेरणा, संवेग, भाव या अवधान। तो किससे समान है? इसका करेक्ट आंसर होगा डी, अवधान के समान होती है। चलिए दो क्वेश्चन कह रहा है। दो नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किस प्रक्रिया के द्वारा हमें सही एवं अर्थपूर्ण ज्ञान प्राप्त होता है? प्रत्यक्षीकरण, भ्रम, विभ्रम या संवेदना। तो किसके द्वारा होती है? दो का करेक्ट आंसर होगा ए, प्रत्यक्षीकरण द्वारा होती है। चलिए अगला तीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि प्रत्यक्षीकरण के गेस्टाल्टवादी सिद्धांत के विकास में किस मनोवैज्ञानिक का योगदान अधिक है? बर्दाइमर, कोहलर, कोफा या रूबिन। तो किसका है? इसका करेक्ट आंसर होगा ए, बर्दाइमर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हालांकि कोहलर और कोफा भी गेस्टाल्टवादी सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, लेकिन सबसे ज्यादा अगर कहा जाए तो बर्दाइमर थे। चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है, चार कह रहा है मूल मुल्लर लायर नामक मनोवैज्ञानिक का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? शिक्षण से, बुद्धि से, भ्रम से या व्यक्तित्व से। तो किससे है? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, भ्रम से है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पैंता-, पांच नंबर कह रहा है कि प्रत्यक्ष, प्रत्यक्षण में ज्ञानेंद्रिय से शुरू होकर मस्तिष्क तक होने वाली प्रक्रिया को कहते हैं। एकीकरण, संज्ञानात्मक, प्रतीकात्मक या भावनात्मक। तो कौन सी प्रक्रिया कहते हैं? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, प्रतीकात्मक प्रक्रिया कहा जाता है। चलिए अगला छह नंबर कह रहा है, जब किसी व्यक्ति को गुलाब का फूल देखकर अपनी कुल फुलवारी की याद आती है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, प्रतीकात्मक प्रक्रिया कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि निम्नांकित में कौन सी प्रक्रिया प्रत्यक्षण में शामिल नहीं है? ग्राहकतम प्रक्रिया, एकीकरण प्रक्रिया, प्रतीकात्मक प्रक्रिया या चिंतन प्रक्रिया। तो कौन नहीं है? इसका करेक्ट आंसर होगा डी, चिंतन प्रक्रिया नहीं है, थिंकिंग प्रोसेस। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आठ नंबर कह रहा है प्रत्यक्षण में ज्ञानेंद्रिय से शुरू होकर मस्तिष्क तक होने वाली प्रक्रिया को कहा जाता है। एकीकरण, ग्राहक प्रक्रिया, प्रतीकात्मक प्रक्रिया या भावात्मक प्रक्रिया। तो किसे कहा जाता है? आठ का करेक्ट आंसर होगा बी, ग्राहक प्रतिक्रिया कहा जाता है।
चलिए अगला क्वेश्चन नौ नंबर कह रहा है, जब किसी व्यक्ति को गुलाब का फूल देखकर अपनी फुलवारी की याद आती है, ये रिपीट का क्वेश्चन है, तो इसका क्या होगा करेक्ट आंसर? बी, प्रतीकात्मक प्रक्रिया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दस कह रहा है कि व्यक्ति अपने दुश्मन को देखकर क्रोधित तथा दोस्त को देखकर प्रसन्न का अनुभव करता है। प्रत्यक्षण के इस उदाहरण द्वारा निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया का उदाहरण प्रस्तुत होता है? संज्ञानात्मक प्रक्रिया, भावनात्मक प्रक्रिया, प्रतीकात्मक प्रक्रिया, इनमें से या एकीकरण प्रक्रिया। तो कौन सी होती है? दस का करेक्ट आंसर होगा बी, भावनात्मक प्रक्रिया होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ग्यारह कर रहा है, निम्नलिखित में कौन कथन गलत है? भ्रम एक तरह का प्रत्यक्षकरण है, भ्रम एक मानसिक प्रक्रिया है, भ्रम के लिए उद्दीपन का होना अनिवार्य है, भ्रम सिर्फ वयस्कों में होता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा डी, यानी गलत पूछ रहा है, कौन सा गलत है? तो भ्रम जो होती है सिर्फ वयस्कों में होती है, यह गलत है, क्योंकि भ्रम बच्चों से लेकर बूढ़े से लेकर जवानों तक सब में होती है। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। बारह कह रहा है, दूर से देखने पर आकाश एवं धरती का सटा नजर आना एक उदाहरण है। मूलर लायरर भ्रम का, सर्वव्यापी भ्रम का, क्षैतिज लंब भ्रम का या सैंडर भ्रम का। तो कौन सी भ्रम का है? इसका करेक्ट आंसर होगा बी, सर्वव्यापी भ्रम का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तेरह कह रहा है कि रस्सी को सांप समझ बैठना एक उदाहरण है। भ्रम का, विभ्रम का, प्रत्यक्षण का या भ्रांति का। तो किसका है? इसका करेक्ट आंसर होगा ए, भ्रम का। ये जो है मॉडल पेपर में सबसे ऊपर दिया है इसका क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चौदह कह रहा है, व्यक्ति अपने दुश्मन को देखकर क्रोध और दोस्त को देखकर प्रसन्नता का अनुभव करता है, यह प्रत्यक्षण की किस प्रक्रिया का उदाहरण है? भावनात्मक प्रक्रिया, संज्ञानात्मक प्रक्रिया, प्रतीकात्मक प्रक्रिया या एकीकरण प्रक्रिया। तो कौन सी प्रक्रिया है? इसका करेक्ट आंसर होगा ए, भावनात्मक प्रतिक्रिया। संज्ञानात्मक प्रक्रिया की सिद्धांत किसने दी थी? जीन पियाजे ने दिए थे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पंद्रह का रहा है, निम्नलिखित में असत्य कथन को बताएं। तो असत्य कथन कौन है? इसके करेक्ट आंसर होगा सी, भ्रम सिर्फ वयस्कों में होता है, यह असत्य है। यह रिपीट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन सोलह कह रहा है, जिस भ्रम में तीर तीर रेखा तथा पंख रेखा की लंबाई समान होने पर भी पंखा रेखा तीर रेखा से बड़ी मालूम पड़ती है, इस प्रकार का भ्रम कहलाता है। मूलर लायर भ्रम, सैंडर भ्रम, पोगेड्रॉन भ्रम या इनमें से कोई नहीं। तो क्या कहलाता है? सोलह का करेक्ट आंसर होगा बी, सैंडर भ्रम कहलाता है। इसमें आंसर इसका गलत दिया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
सत्रह का राय निम्नलिखित में से किसे भ्रम का कारण नहीं माना जा सकता है? प्रत्याशा, प्रसंग, प्रत्यक्षण या आवश्यकता। तो किसे नहीं माना जाता है? सत्रह का करेक्ट आंसर होगा सी, प्रत्यक्षण को नहीं माना जा सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अट्ठारह का राय निम्नलिखित में से कौन ध्यान का बाहरी निर्धारक है? आदत, आवश्यकता, वस्तु का आकार या इनमें से सभी। तो कौन है बाहरी निर्धारक? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, वस्तु का आकार जो होती है बाहरी निर्धारक होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उन्नीस का निम्नलिखित में से कौन दृष्टि संवेदना के लिए उत्तरदायी है? अग्रपाली, पार्श्विक पाली, शंखपाली या पश्चपाली। तो कौन है? इसका करेक्ट आंसर होगा बी, पार्श्विक पाली। पार्श्विक पाली जो होती है रेटिना हो, रेटिना होती है। तो रेटिना कहाँ होती है? पार्श्विक पाली में होती है। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। बीस का है निम्नलिखित में से कौन ध्यान का वस्तुनिष्ठ निर्धारक नहीं है? उत्तेजना की तीव्रता, व्यक्ति की आदत, उत्तेजना का आकार या उत्तेजना की पुनरावृत्ति। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा कह रहा है कौन निर्धारित नहीं है, नहीं के लिए नहीं आंसर चुनना होता है। इसका करेक्ट आंसर होगा बी, व्यक्ति की आदत। एक ट्रिक जान लीजिए साइकोलॉजी में, जो अगर नहीं कहे तो नहीं के लिए निगेटिव आंसर चुनना होता है। चलिए अगला क्वेश्चन इक्कीस कह रहा है कि संज्ञान का सरलतम प्रकार कौन सा है? संवेदना, प्रत्यक्षीकरण, भ्रम या विभ्रम। तो कौन है? इक्कीस का करेक्ट आंसर होगा ये संवेदना है। चलिए अगला क्वेश्चन बाईस कह रहा है कि धारण के कितने परीक्षण है? पाँच, चार, सात या दो। तो कितने परीक्षण है धारण का? इसका करेक्ट आंसर होगा बी, चार परीक्षण होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है तेईस कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन धारणा का सबसे अधिक विश्वसनीय परीक्षण है? प्रत्यावाहन, प्रतिभिज्ञा, पुनः सीखना या इनमें से कोई नहीं। तो कौन है? तेईस का करेक्ट आंसर होगा सी, पुनः सीखना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चौबीस करा है निम्नलिखित में कौन प्राथमिक संवेग नहीं है? भय, क्रोध, प्रेम या ईर्ष्या। तो कौन नहीं है? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, प्रेम जो होती है नहीं होती है। भय, क्रोध और ईर्ष्या जो होती है प्राथमिक संवेग होती है। प्रेम, उल्लास यह सब द्वितीय संवेग होती है। चलिए अगला क्वेश्चन कर रहा है पच्चीस कर रहा है ध्यान एक मानसिक प्रक्रिया है जिसे कहा जाता है ज्ञानात्मक, भावनात्मक, क्रियात्मक या इनमें से कोई नहीं। तो क्या कहा जाता है? इसका करेक्ट आंसर होगा डी, इसमें आंसर नहीं है। लेकिन ध्यान एक मानसिक प्रक्रिया है, कौन सी प्रक्रिया है इसका? तो इसका करेक्ट आंसर होगा प्रतिक्रिया, प्रतीकात्मक प्रतिक्रिया, सॉरी क्या होता है? प्रतीकात्मक प्रक्रिया होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। छब्बीस कह रहा है, प्रत्यक्षीकरण के विश्लेषणात्मक दृष्टिकोण पर किस व्यक्ति ने बल दिया? ऊंट, यहाँ पर ऊंट नहीं होगा, क्या होगा? बुंट होगा, विलियम बुंट, गिलमर, कोफा या इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा? प्रत्यक्षीकरण के विश्लेषणात्मक दृष्टिकोण पर किस व्यक्ति ने बल दिया था? इसका करेक्ट आंसर होगा डी, इनमें से कोई नहीं। तो किसने दिया था विश्लेषणात्मक दृष्टिकोण? तो किसने दिया था? इसका करेक्ट आंसर होगा कोहलर साहब दिए थे। विलियम बुंट ने जर्मनी में पहला प्रयोगशाला खोला, कब खोला था? सत अठारह सौ उनासी ईस्वी में। कहाँ? जर्मनी के लिपसिंग शहर में खोले थे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सत्ताईस को रहा है, ज्यामितिक दृष्टिभ्रम का प्रतिपादन कौन था? हेल्महोल्ट्ज, हैरिंग, मुलर लायर या इनमें से कोई नहीं। तो कौन है? सत्ताईस का करेक्ट आंसर होगा सी, मुलर लॉयर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अट्ठाईस का है, अनुकूलन की स्थापना जल्दी तब होती है जब अनुकूलित उत्तेजना से पहले अनुकूलित उत्तेजना घटित होती है। तो यही इसका करेक्ट आंसर होगा ए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उनतीस कह रहा है कि संवेदना मानसिक प्रक्रिया है जिसे कहा जाता है ज्ञानात्मक, भावनात्मक, क्रियात्मक या इनमें से कोई नहीं। तो क्या है संवेदना? संवेदना हम जानते हैं कि क्या है, ज्ञानात्मक एक प्रक्रिया होती है। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ तीस नंबर कह रहा है, निम्नलिखित कथनों में कौन सही है? प्रत्यक्षीकरण एवं ज्ञानात्मक मानसिक प्रक्रिया, प्रत्यक्षीकरण एवं भावनात्मक मानसिक प्रक्रिया, प्रत्यक्षीकरण एक क्रियात्मक मानसिक प्रक्रिया या कोई नहीं। तो क्या है इसका करेक्ट आंसर होगा ए, प्रत्यक्षीकरण एक ज्ञानात्मक मानसिक प्रक्रिया होती है। चलिए इकतीस नंबर कह रहा है, ध्यान निर्धारण होता है बाहरी कारकों के द्वारा, आत्मनिष्ठा कारकों के द्वारा, ए तथा बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो क्या होता है? ध्यान जो होती है बाहरी और आत-, आत्मनिष्ठा कारकों के द्वारा, दोनों द्वारा होता है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा सी। तो बत्तीस कह रहा है कि भ्रम तथा विभ्रम में मुख्य अंतर है, क्या अंतर होता है? इसका करेक्ट आंसर होगा बी, भ्रम में उत्तेजना उपिच-, उप-, उपस्थित रहती है जबकि विभ्रम में यह अनुपस्थित रहती है। चलिए अगला क्वेश्चन देख रहे हैं। तैंतीस कह रहा है कि प्रत्यक्षीकरण में संगठन के महत्व पर किसने बल दिया? बर्दाइमर, कोफा, वाइल्डमैन या डंकर। तो किसने दिया था? इसका करेक्ट आंसर होगा डी, डंगर ने। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित में कौन ध्यान का वस्तुनिष्ठ निर्धारक नहीं है? तो कौन नहीं है? उत्तेजना की तीव्रता, व्यक्ति की आदत, उत्तेजना का आकार या उत्तेजना की पुनरावृत्ति। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? बी, व्यक्ति की आदत जो होती है नहीं होती है। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। पैंतीस का है, शारीरिक परिवर्तन संवेगात्मक अनुभव से पहले होता है। कैंटेल ने कहा था, किसने कहा था? विलियम जेम्स या बार्ड या कैनन। तो किसने कहा था? पैंतीस का करेक्ट आंसर होगा ए, कैटन ने कहे थे। तो सौ क्वेश्चन समाप्त होता है। इससे पहले सौ, इससे आगे अब सौ क्वेश्चन देखेंगे। सौ क्वेश्चन का सॉल्यूशन, इसमें टोटल चार सौ अस्सी क्वेश्चन है पेपर वन में, जिसका सौ क्वेश्चन और इससे पहले पचहत्तर क्वेश्चन यानी एक सौ पचहत्तर क्वेश्चन हो गया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।